साथियो नमस्कार मैं महेश चंदर कोशिक सेवी पंजीकर्थ रिसर्च एनालिस्ट अपने यूटूब चैनल पर आप सभी का स्वागत करता हूँ आज के मेरे इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप शेर बजार में दो लाख रुपए का प्रामिक निवेस करके दस क्रोड रुपए कमा सकते हैं पूरी बिज्यानिक वीडि में आपको समझाऊंगा पूरी फाइनेंसिल प्लानिंग इसकी मैं आपको आज के वीडियो में समझाने वाला हूँ मैं आसा करता हूँ कि आज का ये वीडियो आपकी शेर मार्केट की यात्रा को खुशियों से बढ़ देगा तो आज का ये वीडियो इतना लंबा क्यों है आज का वीडियो इतना लंबा इसलिए है कि इसके अंदर पांच बाग आपको बताय जाएगे इस वीडियो में 5 चीजों का मैं बुक्यत वर्णन करने वाड़ा हूँ क्या क्या वर्णन है पहले बाग में मैं सबसे पहले आप में को इस वीडियो में एक वेपारी और उसके 10 बेटों की कार्णी सुनाऊंगा देखो अब आपको कार्णी सुनाने आयो यह बताने आयो कैसे 2,10 वोड कमेंगे यह जो कार्णी है एक वेपारी और उसके 10 बेटों की कार्णी है यह इस रिसर्च का मूल प्रेणा स्तोत्र है यह इस रिसर्च का इस वीडि का आदार है बेस है जैसे मकान की नीव होती है वैसे स्विधी की नीव क्या है एक वेपारी और उसके दस बेटों की कारी है तो कारी सुनाओंगा पहले तो बढ़ा आनद आने वारा आपको कारी सुन के कारी सुनाने के बाद मैं आपको यह बताऊंगा इस विदी में कि 2 ilaq की जो capital है उसको को कितने बागों में बाटना है एक में कितना पैसर लगाना आ ना है कन है तो क्या कर इस चेर को किस वीडी से खरीदना है कौन सा शेरी खरीदना है चुल बहुत सारे से ए उस वीडी से कौन सा सेर खरीदना है कौनält अग्ले बाग में इसल्ल प्लानिंग थो सकता है तो गिर गया तो क्या करेंगे उस गिर गिर गया तो हमारे पास एक प्लानिंग होनी चाहिए कि हम गिर गया तो उसमें से बार कैसे निकड़ेंगे तो गिर गया तो हम उसमें क्या करेंगे वो भी प्लानिंग में आपको इस दूसरे बाग में बताऊंगा तीसरे बाग में पूरी बिग्यानिक बिदी का वर्णन किय कि कैसे साथ आप 서के साथ और सात में पर्तेयक प्रफिट बुकिंग के साथ आप खुद को अपने आपको बिदेंट देते चलेंगे तो एक में तब्एक एक्चल만गally ग्यारा SBAI के खाते की प्रोग्रेस दिखाऊंगा कि मैं खुद इस वीदी का प्रियोग पिछले डेड़ साल से मेरे SBAI खाते में कर रहा हूँ क्योंकि लोग कहते हैं अक्सर इस तरह के वीडियो जब मेरे देखते हैं मैंने पहले भी एक वीडियो बना रहा है जो ETF की दुकान में दो लाग से दस क्रोड कैसे कमाएं तो क्या है अनाड़ी लोग देखते हैं देखके कमेंट करेते हैं यह तो ठीकल है प्रैक्टिकल नहीं हैं अरे बाई प्रैक्टिकल और क्या प्रैक्टिकल चीएगा एटिप की दुकान वाड़ा भी मैंने मेरे बलोग पे एक मिने तक आपको साथ साथ करके दिखाया है मेरा जो हिंदी.meeskosic.com बलोग गो है उसमें उस ETF की दुकान वाड़ा भी मैं एक मिने तक साथ में कर रह पूर रहे होंगे उनका क्या जवाब दिया जाएगा वो भी मैं पहले से यह फेक्यू बाग में ले लूँगा ताकि आप जिनोंने वीडियो पूरा देखाया तो उनको कोई कमेंट करने की जुड़ती नहीं पड़े कमेंट करके कोई स्वाल पूसने की जुड़ती नहीं यह पांच बागों में सारी बातों का वर्ण किया जाएगा बहुत ही रोमांचक वीडियो उने वाड़ा है आप पूरा वीडियो बहुत ही जान से देखिएगा बगहर स्किप किये मेरे साथ जुड़े रहे हैं तो आईए अब कानी सुनना सुरू करते हैं यह कानी इस सुंपुढू नाम का वेपारी रहता था मैं वैब वैपारी का नाम है किसी वेक्ति विशेज के नाम पे देता तो लोग रहते कि आपने मेरा नाम दे दिया तो आपको पता है कि मेरी बूक्स में भी आएसे चंदू, चिंकी, गिसू बाई, अब्दूल ऐसे नामों का प्र रहशे है कि दुनिया का मांतम सेल्समें नाम की किताब है उसके अंदर भी कंबल बेचने पर यह कानी लिखी की थी तो मैंने इस कानी का दार भी कंबल को बढ़ाया है तो मालोडी नाम के गाव में सूपडु नाम का वेपारी रहता था जो कंबल का वेपार करता था और उस व वेपारी के 10 बेटे थे और 10 के 10 बेटे कोई कामदाम नहीं करते थे जब वो बेटे जो आन उने लगे तो बड़ी चिंता हुई वेपारी ने एक दिन अपने 10 बेटों को बुलाया और 10 बेटों कहा कि देखो बच्चो मैं बुर्ड़ा होने लगा हूं और मुझे diabetes भी हो गई है और तो मैं कभी भी मर सकता हूँ तो तुम लोग कोई काम दन्दा करते नहीं हो कोई काम दाम करते नहीं हो तो मैं चाहता हूँ कि तुम मेरे कहने से सिरफ मैं जो आपको 15-15,000 रुपय के कमबल दूँगा मेरे करने से आप इतना सा कर लो और सिर्फ आपको 6% profit कमाना है यानि आपको ज़्यदा मेंगा नी बेजना 1.500 रुपय का कंबल आपको दे रहे हैं तो 169 रुपय का बेचना है 6% प्रोफिट ठाली कमाना है और आप निकट बरती गाम में जाके 6% प्रोफिट कमाके बेचाओ सुपणू नाम के वेपारी ने अपने 10 बेटो को बात कही तो ये सुनके बेचे हसने लगे ये सुनके बेचे हसने लगे कि पापा इसमें क्या मिलेगा 15,000 का 6% है 900 रुपय तो 900 रुपय तो हमारा और ओटल का बील होता है अब अमीर वेपारी था ओटलों में बच्चे खाना खाते थे रेस्टोर एंट में 900 रुपय का तो हमारा होटल का बिल होता है इसमें हमें क्या मिलेगा बच्चे हंसने लगे तो वेपारी ने कहा कि बच्चो तुम एक बार मेरी बात माल लो मैं कहूं वैसा करके आ जाओ और उसके बाद इस परकिरिया को सिर्फ 233 बार आप रिपीट कर द यह सुनके बेटे जो बेटर सुचा है अच्छा बुड़ा बड़नास है हमें तो बुड़्ळा कहता था कि मेरे पास सिर्फ दो लाख रुपय की पुंजी है बुड़ा इनको kannstadora था कि बचचो अपने पास सिर्फ बुड़नाख ही आपने दस बचों में परते एक बच्चे को दे परते सुमपुलों सुमपुडू बच्चीcket अब հिए 17 रुपआरी 8 फचे खाणा भी खाते वाँ जाके अब बच्चे खहते तो उसमें खरचा खत. 800 रुपीट बसता, 800 में 400 रुपए और टो हो खुद के लिए रख रख लेता बीटा और बेटे ले लें修iousड में युज करता, यानि अगली बार जो कंबल उनको देगा वो 15,400 पेगे देता 15,000 तो मूल पैसा वापस लेके आई गए थे और प्रोपिट में से वो खर्चा काटने के बाद आदा प्रोपिट जो है कंपाउंडिंग के लिए फिर से जोड़ देता 15,400 पेज़ अब की बार बच्चो आपको 15 अगले राउंड में जब बच्चा जाएगा कंबल बेशने तो उसको 15,400 कंबल बेश के आने और बुड़े में का था कि ऐसे 233 राउंड तो मैं तम सबको एक क्रोड रुपे दे दूंगा और एक क्रोड रुपे बुड़ा भी वह 400 रुपे आदा खार है ना बुड़ा भी मेंती थे वो उनको कंबल बेशने में साथ दिल लगा कुछ बच्चे एक मीने भी परिसान होते लेकिन उनके कंबल नहीं बिखे अब देखो यह एक सेर्समें की कला है मैं आपको पहले भी कहा है दुनिया का मानतम सेर्समें एक किताब है जो मैंने भी पढ़ी है मागे आप को दुनिया का मानतम सेर्समें किताब को पढ़नी चीए यह सेर्समें सीप है कोई तीन दिन में किसी चीज को बेच लेता है कोई दस दिन में बेचता है कोई एक मिने में बेचता है कुछ बच्चों को दो मीने भी कंबल बेचने कुछ बच्चे तीन मीने भी कंबल नहीं ब कंबल दिख रहा है ग्राक उसका 20% कम दाम उफर करते को शेर मार्केट से जोड़ना इस कानी को शेर मार्केट में आपके भी तीन मिने को शेर नहीं बिकता तो बीस एक परशेंट वो गिर भी जाता है यहां वही बात आ लिए कि कुछ कंबल पुराने पढ़े ग्राक उनको क् कंबल पुराने पुरणे आपके के कंबल कानी है यह इस कारणी को आप बोटी-बोटी आपने समझ लिए है आगे इस कारणी काम प्रेक्टिकल यूज करेंगे पूरी वेदी इसी कारणी पर अदारीत है तो अब मैं आसा करता हूँ कारणी का बाग आपने बहुत आनन से देखा भी होगा और समझा भी होगा इस प्रकार से 2195 बार में जब वो बच्चे कमबल बेचाए एक एक बच्चे ने जब 250-3 रांड कूरे कर लिए तो बुढ़े ने अपने वादे के नुसार परते एक बच्चे को 1 एक करोड रुदय दिये और 10 करोड रुपे उसने बच्चों में बाट दिये ये वीधी पूरी तरह से बिएयान और गनित पे अधारीत है, मैं आपको पूरी तरह से बिएयानिक विधी समझाने की कोसिस कर रहा हूँ, आज के आपके वीडियो में जो विदी आगे बताई जएगी पूरी तरह से इस कानी के बिग्यान और गणित प्यादारीत है, इसमें कुछ भी बोर करने जैसा नहीं है, मैं आपको पूरा विश्वात दिलाता हूँ कि इबीदी आपके जरूर काम आएगी, यदि आप किरकेट के गैम में पैसा लगा करके कोड़ पती बनने का खौप दे है, जेकिन ये बिदी तू की बिग्यान और गणित प्यादारीत है, इसको आप यदि step by step follow करेंगे, तो दो और दो चार ही होते हैं mathematics में, तो ये बिदी आपको दिरे-दिरे करके, आपके 10 क्रोड तक की यात्रा पे ये बिदी आपको अवश्य ही ले करके जाएगी, और मेर पिछला वीडियो था, जिसमें मैंने एटियफ पे बनाया था, जिसमें मैंने एटियफ बड़ा वीडियो में आपको बताया था, दो लाग से 10 क्रोड रुपे बनाने का एक वीडियो पहले भी डालना है बेने एटियफ पे, उसमें follow or comment करते हैं कि ये practical नहीं है, ये practical नहीं दो लाग रुपे का फंड है, सिला मुद्दे की बात पर आते हैं, माल लिजे आपके बास भी दो लाग का फंड है, तो सबसे पहले तो आपको अपने दो लाग के फंड के दो बाग करने, डेड़ लाग रुपे अलग करने और पचास जार रुपे अलग करने हैं, ये सब्सक्राइब कर सकते हैं तो उसके अंदर भी आप ऐसे अपने दस बेटे मान के यह सिस्टम उसमें भी कर सकते हैं तर्टल ट्रेडिंग वाली में तो बाकी जो नए फॉल्वर है वाद में इस तरह के वीडियो मेरे और चैनल पर देख लेना अभी तमये इसे कंप्रीट वीडियो को मैंने कंप्रीट बढ़ाया है इसमें आपको सारी बात एक-एक समझाई जाएगी तो कुल मिलाके 2,00,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000, शेर एसम तो एक को 15,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 भी होती है बैंकों में आजकर तो ऑनलाइन एप हैं बैंक जाके थोड़ी अपड़ी करने हैं 15 दिन के अपड़ी कर लो जब तक आपको पैसे की जूरत नहीं होतनी आप उसको सेविंग सेविंग अकाउंट में रखो बहले ही सेविंग अकाउंट में पढ़ा तो भी 3% ब्याज कमाएगा तो सेविंग अकाउंट में रखा पैसा आपका दोस्त है आपका दूस्मन नहीं है मैं पहले भी मेरे कई वीडियों कह चुका हूं हम लोग क्या करते हैं जब सेर मार्केट में होता है न बुद्रन में होता है तो है डियों में पढ़ा पैसा सेविंग में पढ़ा पैसा लगता है लेकिन यह पैसा आपका दोस्त नहीं कल मार्केट गिरेगा भी देखे जब मार्केट गिरा हुआ था कई बार इसी स्थीतियां होई जब रूस यूकेन का यूद्वा मार्केट गिरा हुआ था कोरोना आया जब मार्केट गिरा हुआ था तब मैंने हमेशा आपको लाइव आके भी बताया कि जो चीज गिरती हो बढ़ती भी है हमेशा मैंने आपको लाइव आकर गिरे market कि बढ़ेगा भी तो यह जो आप लिक्वीड बंड रखते हैं यह पैसा आपका दोस्त है आपका जुस्में नहीं है वो जो सूपडू जब उनका value 20% कम हो जाता था, हमारे share भी कभी गिर जाएंगे कोई share, उनका valuation 20% कम हो जाएगा, तो सुंपुड उनमें क्या करता था, उनको dry clean कराने के लिए, उनमें गोटा जरी जड़वाने के लिए 1000 रुपया खर्चा करता था अर्मीने, तो ऐसे हम 1000 रुपय की मेने के SIP करके कोई गिर गया तो उसको बार निकारेंगे, फंड कहां से लाएंगे, वो इस 50 जार का जो पैसा आपका पड़ा है, उसमें से काम आएगा, तो पहला बाग तो आप ये समझेगे कि पैसे को इसमें किस प्रकार से आपको manage करना है, चलो बात करते हैं कि इस विदी से कौन से से खरीदने आपको, कौन से से खरीदने तो उन सेरों को मैं कहता हूं, आपको अकशर आपने इस तरह के शेरों का graph देखा होगा, आप किसी भी शेर को देख लो, 65 साल पहले वी ऐसी graph होते थे, और 25 साल पहले बी ऐसी होते थे, 15 साल पहले बी ऐसी होते थे, कि कोई से घिरता हुटा है कर तो यहां पर श्रक कर निकल जाता है यहां तो यह तो बढ़ जाएगा मैंने अच्छी यहां तक आ जाता है तो उसके बाद फिर से मार्केट दिरे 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 बढ़ने लगता है फिर मार्केट बहुत दिनों तक अब यहां से वापस बूपर आने लगता है तो पांच रुपया कमा के बार भी निकल जाता है अभी आली में मेरे एक साथी ने मुझसे परसंद किया कि एलाइची के सेर मैंने आठ सो आठ सो पंद्र रुपया के बाव पे लिए थे अभी 30-35 रुपया का फैदा हो रहा है तो बहुत बड़ी लार्ज केप कंपनी है ऐसा नहीं है अब यह तो इसको रखौन ओड कर रहा हूं तो अगले दिन मैंने सुना चुटके से सुना मैंने कान देके तो वही वैक्ति मेरे को गाड़िया निकाल रहा था कि कल 870 में भिक रहा था एक मुर्ख आदमी वह आज 250 हो ग करते हैं हम सेर को यहां पकड़ना रिकमान करते हैं वह फिल्टर कारती है यह मेरा जो पाने फोलो समझते हैं बोटम आउट हंटिंग तो यह लोग से बढ़ता वाना चीए उसकी यह लोग की डेट जो है पीछे आज आप यहां पे खरीद रहे हैं आप मालो अभी जैसे मेन चले है जनवरी 2004 को यहां पर खरीद रहे हैं और पीछह मुड़के देखते हैं दिसम मोंबर को सकता है अक्तुबर सब्सक्र便利is की स Agora Background और जि огıktते को सेंटेज़ाया साइँ तो हम उसको लेना में सामना करते हैं पहले उसको बटम आउटक्र मिना पहला फिल्टर ही होता है कि किसी भी सेर में जब आप खरीदते हो तो आप यहां पर जब बढ़ता बढ़ता हैगा तो यहां पर जब वो यह लगबग यह बराबर रहेगी मैंने इसमें पहले वीडियो डाला हुआ है Consolidate Breakout पे एक वीडियो पूरा बड़ा वीडियो आदे गंटे का बनाके डाला हुआ है उसमें भी फोलोर का कमेंट आया था यह में सर आप में आज कर लो पहले जैसी बात नहीं रही मैंने को इस वीडियो की डेस्ट किसन प्रवाइड करा दूँगा जिन्हों ने वह वीडियो नहीं देखा है वह जा कि अब देख लेना तो हम इसमें Consolidate Breakout इस टोक्स का प्रयोग करेंगे और वह भी आपको क्या करना होगा एक मैंने इसकी Google फाइन सीट बना दिया उसीट आपक बताएगी आपको सीट बताएगी कि आज आपके कौन से से जो है वो Consolidate Breakout की रेंज में आ रहे हैं उनको खरीदना है ऐसा नहीं है कि आपने एक साथ ही मतलब सीट के अंदर आठ दस बेटों को एक साथ ही बाट दिये कंबल ऐसे नहीं बाटना है एक दिन में एक बेटे को 6% आपको प्रोफिट भी दे सकता है तो पैसा आपका फिर से रोटेट हो जाएगा दुबारा काम आ जाएगा और कल हो सकता है कि बार्केट एक बार गिर भी जावे तो गिरे का तो क्या होगा गिरे भी खरीदने का उसर मिलेगा तो एक दिन में आपको एक ही शेर में 15,000 प को कि देखोगे तो यहां बेटे भी आएंगे कंबल भी आएंगे माल बुडी भी आएगा तो वीडिए को स्किप करके मत देखो पिछे से जागे पूरा वीडियो देखो तो पता चलेगा की बेटे कहां से आगे तो अब आपको बताने वाड़ा हूं कि यह Google Finance Sheet आपको काम इसके अंदर आ रहे हैं की बेस्ट टाइम टूबाई एडिएफसी बैक का से इसमें आटोमेटिक आया है सोड़ा सो त्यारी सुर्पर पिजाने पैसे का है इसके देखो जिन्हों ने पीछला वीडियो नहीं देखा है उनके लिए दिखा देता हूं इसमें दो सीट है एक सीट तो फाइनल लिष्ट किये एक सीट टोप फाइफंडर स्टोक की है इसमें टोप जो मार्केट कैप बाड़ी पांस सो कमपनिया है केम सबसे अधार सबसे उपड़ एपकर है कम मर्कट केप टीसी की निचे है डीएसी बैक गढते करम में पांसो कमपनिया में मार्केट के नुसार इसके अंदर ली है अब यह गूगल फाइनेंश का फार्मुला दिया हुआ है और फॉल्वर क्या होते हैं कि कई फॉलिवर जो Google सीट पे पहली बार आते हैं वो बार नOUिए Sak临क्वेस्ट बीजते हैं मेरे पास देना है। वो request मांग रहा है तो मेरी sheet edit करोगे तो सब के लिए edit हो जाएगी आपको मेरी sheet edit नहीं करनी होती आपको file menu पे जाना है file menu पे click करके make के copy करना है make के copy में इसका नया नाम जो भी आप नाम देना चाओ जैसे आपने नाम दिया मालो की मेरी 10 करोड यात्रा आपने माल लिजिए ये नाम दिया की मेरी 10 करोड की यात्रा तो इस तरह जो भी आप नाम देना चाओ उसके बाद इसको में की copy करोगे तो ये नए नाम से आपके Google Drive में copy हो जाएगी तब भी आपकी सीट डंग से खुलेगी नहीं तो ये फार्मूला के लोडिंग लोडिंग आते रहेंगे क्योंकि मेरे 25,000 फॉलोवर एक साथ सीट को लेंगे तो फार्मूले कहां से लोड ओने आपके ये समझो और एक बात और समझो कि ये गूगल फार्मूला में लोडिंग ल शोलिडेटर ब्रेक आउट सीट यहां से मैंने फिर से खौल दी तो सुरू में फार्मूला लोडिंग उने में थोड़ा सा टाइम लगाते हैं देखो एक बार ये उपर वारा फाइनल पेज है इसके अंदर भी एक बार सब बढ़ जाएंगे तो आप गफरा के इमेल कर दे देखो इसमें टोफ फाइम नेट टोप में जाएए 500 सेरों के डाटा गूगल फाइने से लेता है लोडिंग लोडिंग लिखा आता है तो आपकी जैसे आपके कंप्यूटर की रहम कितनी है मेमोरी कितनी है और आप अपने मोबाइल पे भी खोड सकते हैं तो थोड़ी देर पांच मिट आपको शीड को औपन करके इंजार भी करना है और अभी मैं सिके फार्मृले आपको समझा देता हूं फॉर्मृले क्या है कि यह जो क्रांट मॉर्केट पाई से पहले फिर 이ंस दिन की है पिस दिन भी इल में दिए तो यह सब इसमें फॉर्मृला दिया हॉआ पहले साथ दिन के डाटा इंडेक्स करेगा जो कि इसमें साथ दिन के डाटा ही चूज करने तो मेरा फार्मुला तो एक दम कि कहते हैं मनी कंट्रोल पे तो पचीस सो बाण में रुपए पैसट पैसे आ रही है आपने पचीस बाण में पैसे लिखिए मैंने नहीं लिखी गूगल फाइनेंस ने फार्मुले से दिये मामुली फ़रक थोड़ा फ़रक आ सकता है पांत दस पंदरा पैसे का इसमें आप ट कि को लो क्या है कि बान्ल मे just को फटेड़ा कि का है यह अब फोर्मुले से रही ऑटेमेटिक और कि सरका बाएनविक का लो क्या है 23 को था तो अभी जो है जन्वरी 24 में वीडियो रिकोर्ड कर रहा हूं तो इसका मतलब सेर बांड वीक आई से गिर के आ रहा है हमारा फार्मुला ये भी चेक करता है कि बांड वीक के लो से बढ़ते वह आए जिसको जारा डिटेल समझनी है वो Consolidated Breakout वाड़ा मेरा वीडियो अलग से बनावा है उसका लिंक मैं Description प्रोइड कर रहा हूं वहाँ जाके देख लेना तो फार्मुला आटोमेटिक गणना करेगा कि इस तरह सारे फार्मुला गणना दी भी है कि सेर को खरीदना है कि नहीं खरीदना है या इसको avoid करना है तो avoid पी दिन तक रहते हैं। इसलिए एक दिन में does के-des खरीदो या आउस्सक नहीं है आज आप सेर करीदो किल आप अग्ला परसों आप तीसरा खरीदना इस तरह से खरीदो बली अब आप कोई दिरमान अट गया तो तो अट गया तो भाई मत खरीदना दूसरा आ जाएगा तो यदि कोई शेर इस दरमान बढ़ गया मालो आप ने आज एज डिएफसी बैंक खरीदा कल आप हिंदुस्तान जिंक अब यह इसमें से सीट में से आउट हो गया तो मत खरीदना कोई और आ जाएगा और कोई ने कोई इसमें जैसे अभी मार्केट कितना बूर्डन में है तो जैसे दस सेर है कभी इसके इसमें तीस भी हो सकते हैं तो आप देखो कि 500 सेरों को प्रिटर करके हम 10 सेरी खरीदने कि बले ही इसकी डियमें तो सब लगबग समान होगी ति रिलाइस की भी देखो आप लगबग आसपास ही है लेकिन पात दिन की ज्यादा इसकी पर जाच चुकिए हमारे वारा क्या करेगा टूंड़ डियमें के आसपास ही बताएगा आपको जैसे एडियासी बैंक क्या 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 है कि मार्केट प्राइस 1623 रुपे जानने पैसे है पांत दिन की डियमें देखो आप 1622 रुपाई यानि इस त्यादिस के आसपास ही है सो दिन की डियमें 56 रुपे 87 पैसे है 200 दिन की डियमें 610 रुपे है और इसका बाउन वीक आई भी जो है बना था इसका 57 रुपे 3 जुलाई को बना था बाउन वीक का लो बना है ये 26 अक्टूबर को यानि ये बाउन वीक के लो से बढ़ता बढ़ता आ रहा है सेर बाउन पास पास ही उनके चल रहा है 5% का अंतर मैंने इसके अंदर लिया है कि या तो 5% कम है डिये में से या 5% उपर है इसको कहते हैं Consolidation phase में है इसका मजलब तब हमने लिखा कि इसको best time to buy यह लिखा नहीं automatic आये जो इसमें automatic formula से आया तो automatic formula इसमें अरारंग कर देगा सब कुछ मामला automatic है formula से है आपको कुछ भी नहीं करना और इसके बाद यह अगले इस share पे लिखा हुआ है best time to buy यह इंदुस्तान जिंक है तो इसके अंदर क्या क्या देखा जाएगा एक तो इनकी सभी DMA से current market price और सभी DMA आपस में एक दूसरे से 5% से कम ज़्यादा के अंतर में नहीं होनी चीए और एक इसमें share bound week के low से बढ़ते बढ़ते आना चीए नहीं की bound week के आई से गिरते गिरते आना चीए अब जादा इसमें में टाइम बरबाद नहीं करूंगा आपका क्योंकि आपका मैंने consolidated breakout stock पर अलग वीडियो बना रखा है जो लोग जादा जान करी चाहिए वो देख लेना आपको बस यह पता चल गया कि इस seat में से आपको share select करने इस seat को का link इस video की description में मिलेगा आप देख लेना वीडियो की description में जाके आराब से seat का link देखना फाइल मिलनों में जाना बेक कोपी करना बेक कोपी करके इसमें नए नाम से अपने google drive में कोपी करना और google seat अपने mobile में इस आपको शृड़ेड़ने से अरफके लाना था अब कमबल में यसा था कंभल कभी कूछ बैटे तो 3 दिन में कमबल बेच के आगे पंदरा दिन में बेचका आए ऐसा इसमें भी होगा आपको चे सहते आजआ हैं तो आदा प्रोफीट आपको डुदेंट के रुप में देना है आदा प्रोफिट अपने आपको डुडेंट के रूप में देखा ता कि आतो हाँ तो उसका एंजोई भी तो करना चाहिए ना उस पैसे कि आप गर में समान लाईए उस पैसे कि आप मुपडी लेके खाईए समसा खाईए उसका तो आदा तो आपको अपने आपको डुडेंट के रूप में दीजिए और आदा प्रोफिट को कमपाउंडिंग के रूप में लगाईए जैसे सूपढ नामक बेपारी किका आणी में बता ही थी तो यदि अभी आपके कम समझ में आ रही है तो आगे मैं आपको इसकी एक्से सीटहने पूरी गंड़ना समझा रहा हूं पूरी बिग्यान और गंड़ी तो भी समझाना बाकी है बिग्यान गंड़ी समझा आपको समझ में आ जाएगा कि कैसे आधी प्रॉफिट वोकिंग को कंपाउंडिंग में यूज करना है और ऐसा नहीं है अब आपको पूरे उसमें भी तो थाना कि कुछ बेटे कंबल नहीं बेच पाए थे तीन मेने तक कुछ बेटे तीन में बेच पाए थे कंबल प्राने पड़ गे थे लोग उनको 20% कम दाम उफर कर रहे थे तो आपके वह सकता है तीन मेने तक टार्गेट नहीं आए और आपका सेर 20% गिर जड़वाता था तो आपको यदि आपने 15,000 लगाए हैं तो एक बटा 15 बाग जितना आपने पैसा लगा है हो सकता है कि कुछ लोग ज़्यादा कैपिटल से सुरू करें या आपके आगे बढ़ते बढ़ते कंपाउंटिं से एक सेर के अंदर आप यदि मालो 30,000 लगाने ल उसका एक बटा 15 बाग की उसके अंदर S.I.P करनी है 20 प्रेट गिरने तक तो कुछ भी नी करना तो उससे वह दिले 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 आवरेज होता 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 वह भी तीन मिनने नहीं तो छै मिनने में बार निकल जाएगा लेकिन इसमें बार सभी निकड़ेंगे और Consolidate Breakout वाड़ हम पकड़ रहे हैं जो Year Law से बढ़े हैं शेर वह ही पकड़ रहे हैं लगब ब्रेकाउट के पास में जो खड़े होते हैं वह ही पकड़ रहे हैं इसमें तो इसलिए फिर बागी तो देखो जेर मार्केट में रिस्क तो मैसा होती आई है देखने इसमें इतनी रिस्क नहीं को हमने टोप 500 जो मार्केट के बड़ी कमपनिया है उन्हीं को हमने Consolidated Breakout में परयोग किया है तब इसकी पूरी विग्यान और गणी समझ लीजिए कि कैसे आपको ये विदी करनी है इसकी 15,900 रुपए होगी 6% प्रोफिट कमाके उनको 15,900 में बेचा प्रोफिट अमारा हो गया 900 रुपए अब दोनों साइट का ब्लोकेज गया ही मैंने 0 दा के नुसार दिया है यानि ये बाइंग वैल्यू और पलस सेलिंग वैल्यू दोनों को जोड़ करके देखो ये फा पास लगता है तो मैंने इसके अंदर जोड़ के चला हूँ तो इस टेड के अंदर 0 दा मेदिया पे टेड करते तो बाइंग सेलिंग मिला के आपके त्रेपन रुपए आठ पैसे के करीब खर्च होते आपके अब आपका ब्रोकर यदि ज्यादा ब्रोकेज लेता है तो पासा के हिसाब से आपको समझा रहा हूँ तो यह 900 रुपए जो प्रोफिट कमा के लाए वेपारी का जो के बच्चे जब कंबल बेच के आए 15,000 रुपए कंबल दिये वेपारी ने 900 रुपए कमा के लाए तो वेपारी समझदार था उसमें सारे खर्चे उसने कम किये 53 पिछे बच गे प्रोफिट के फिर इसमें हम इंकम टेक्स को भी कम करेंगे यानि यह जो आप प्रोफिट कमाते हैं इसके ओपर आपको 15% सोट टरम केपिटल गैन टेक्स देना पढ़ता है तो फार्मले में ने 0.15 की गुना किये तो 15% सोट टरम केपिटल के गैन टेक्स द तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि आदे पैसे वेपारी ने खुद ले लिए इस में से आदा आपको अपना सेल्फ डिविडेंट देना है यानि आपको प्रोफिट बुक करने है तो आदा प्रोफिट आप अपने गर पे ले जाएए आराम से इसकी मुंख फड़ी खाई लिए तो यह पीछे जो 3 Lord 401 पैसे तो बेपारी ने खुद ले लिए और 390 पैसे अगली बार जब बिजने गया तो उसको का 15,307 लुपे 40 कंबल बेजने आओ बेटा तो वह पंधरा भार भी आपके अफ्ले पैसे का तो अबके वेपारी ने इसमें से आदा ले लिया 306 रुपय आठ पैसे और 306 रुपय आठ पैसे बेटे के अंदर फिर से एड़ के दी कर दिये कि अबके आप 15,723 रुपय आज पैसे के कमल बेज के आओ यानि जो भी मुनाभ़ा उता है उसमें से आदा मुनाभ़ा आपको हर बार कंपांडिंग के लिए एड़ करते जाना है तो ऐसे ये एक बच्चे की काहनी रखोरी के दस बैटे ते है ये कैसे रहोगे ये मं आपको भी आगे समझाने बाड़ा हूं तो यह आप देखते जाएए तो यह अभी कि एक स्टेप हुआ 15,000 वाड़ा फिर दूसरा स्टेप हुआ अगली बार 15,000 वाड़ा 37,000 वाड़ा का आप इंवेस्टमेंट करोगे तो इनको आपको दस बचों का इसाब कैसे रखना है तो मैं सन वाइज अलोटमेंट दूसरी सीट बढ़ी हुए यह में यहाँ में दिखाता हूँ आपको कि बचों के नाम मैंने S1, S2, S3 दे दिए आप नाम कुछ भी रख सकते हैं कर्णीदान, आईदान, रिदुदान रख सकते हैं रामलाल, किटू, शामलाल ऐसे रख सकते हैं शेतान सींग रख सकते हैं जो आपके मना है ऐसे बचों का नाम रख सकते हैं तो मैंने इसको जो है नाम S1, S2, S3, S4 दे दिए, आप इसका नाम अब्दूर रख सकते हैं, आलम खान रख सकते हैं, जैसा आपका नाम चाहें वैसे आप उसके नाम अपने बच्चों के रख सकते हैं, तो यह आपके बच्चे जो आपके लिए कमा के ला रहे हैं, यह एक से का सेर आया उसने 15,000 का पहले दिन खरीदा दूर से दिन उसने मालोड डाबर का खरीदा 15,000 का तीसे दिन उसने एक एक बच्चे को एक बार में अलोड करता गया तो यह तो पीड़े रंग किये यह प्रोफिट बुकिंग के बाद है कि अडान इंटरपाइस में जब भी प्रोफिट बुक हुआ उसने इसको येलो कलर दे दिया तो आप चाहिए तो डैरी में इसका मैनूली इसाब भी रख प्रोफिट बुकिंग अभी नहीं हो पाया तो इसको अभी ऐसे बार निकलने का क्या वीदी है बार निकलना क्या तरीका कैसे इससे बार निकला जाएगा SBA का है तो उसमें प्रोफिट बुकिंग अभी नहीं हो पाया तो इसको अभी ऐसे कैसे रहने देना है तो पहले दस सेर खरीद ली हमने तो इस तरह से इसमें पहला सेर S1 को अलोट करेंगे दूसा सेर S2 को अलोट करेंगे तीसा सेर S3 को अलोट करेंगे सब में 15-15,000 की इस से उस वेपारी के 10 बच्चे थे सब को उसने 15-15,000 दिये थे तो 10 की लाइन पूरी हो जाए उसके बाद गया करना है कि जिसमें भी प्रोफिट बुक हो जाए पहले मानलो इसमें आयसर मोटर में पहले प्रोफिट बुक हो गया तो अगला से रिपीड लाइट खरी देंगे त तो 15,314 रुपए 60 पैसे का यानि ये इसमें मैंने थोड़ा सा मिने फार्मॉला भी सही कर दूँगा तो ये अगला पंदा आजार तीम 314 जो दिया था ये SBA के ब्लोकिस के दार पर दिया था हमारे या क्या चल रहा है जीरो दा के ब्लोकिस के साब से थोड़ी सी एमांट इसमें चैन्ज हो गई है तो ग्रोथ एमांट के 307 रुपए 40 पैसे हो गई है तो अगला जब खरी देंगे आप तो इसमें 15,357 रुपए 40 पैसे आखर देंगे मैं इसको सही कर दूँगा फार्मॉला मैं इस प्रतकार से दिया हुआ या 15,37.40 तो अब ये फार्मॉला दिय जो रंग आपको एक बार चैन्द करके दिखा देता हूं कलर के वाड़ी बाद आप समझ जाओगे अब आप इसको कलर करके पीड करें डायरी में करें मालो उसने पहली पंक्ती जो है इस प्रकार से इन्वेस्टमेंट की एक पंक्ती पूरी कर लिए डानिन प्रैजेज में इसको एल्ओ नष्ट मियं कहुंए मूंटर में एसको एलोट किया, आई सर मोटर को वा बाले पेटा था, इसका एससी क स्वाला उसको इसने खरीदने के लोट किया कि आकत पीड ऑल्त का से खरीदा न है 15,300 रुपे 40 पैसे का खरीदना है यानि ये सब मैं जो बता रहा हूँ आपको ये कालपनिक बता रहा हूँ अभी इसको और मैं शीट को डिलीट कर देता हूँ मान लिजे अब आपके समय में आजएगा अच्छी तरह से आपको इस पीड लाइट के अंदर 15,300 रुपे 40 पैसे लगाने है अब कोई प्रोफिट बुक नहीं होता है एक से और आ रहा है सीट में तो अगले दिन कोई निखरी ना हिंजार करना है अब मान लिजे इसके अंदर डानी इंटरपैसर में प्रोफिट बुक हो गया तो इसको आपको ऐसे येलो कलर दे देना है दूसरा सेर आ गया मान लिजे इसके अंदर वीपरो आ गया प्रोफिट बुक हो गई तो इसको पीडा कर देंगे या याददास्ती के लिए इन में वारी प्रोफिट बुक हो गई तीसरा सेर अब हम मान लिजे कोई अन्य कोई तीसरा सेर खरीदते हैं HDFC बैंक खरीदे मान लो तो HDFC के अंदर आपको अब तीसरी बार कितना लगाना है तीसरी बार ये 15,723 रुपए 488 पैसे लगाना है 15,723 रुपए 488 पैसे तो इस तरह से ये 281 पंक्तिया ये आपके 233 पंक्तिया जब पूरी हो जाएगी आप देखो इसमें 233 पंक्तिया इसमें पूरी हो जाएगी चलते चलते यानि आगे सागे अम यदि करते रहे 15,000 रुपए को इस प्रकार से जोड़ते रहे तो 233 ही ट्रेड ऐसी करनी आपको 233 पूरी होने के बाद ये आपकी इंवे पंक्ति में ऐसे एडिंग दिये वे इन्वेस्टमेंट आफ्टर सिस्पेंट वर्यू तो एक पंक्ति ओनी गिनेंगे 233 ट्रेड होने के बाद में यह हो गया और जो सेल्फ डिविडेंट दिया आदा पैसा आपने अपने मुफळी खाने के लिए तो मुफळी भी आप एक बेटा जो एक रोड की स्तिति में आएगा तो आपके 10 बेटे 10 कुष्टी में आजाएंगे एक बेटा एक लोड की सतिति में आपने दस बेटे पाल रखें तो यह 10 रुपी हो जाएंगे सब बेटों के पास और एक क्लोड का आप खुद अपने जीवन खर्चा चलाने के द बीच में छोड़ करनी बागो आपको रोज का रोज का रोज मिलता जा रहा है और 233 पुरा करने से पहले ही आपको आनंदाना सुरू हो जाएगा जब आप 141 140 पुरा कर लेंगे तो आपको डुटेंट ही एक प्रोफिट बुकिंग में 10,000 रुपे मिलेगा दस अजार रुपे का एक प्रोफिट बुकिंग करेंगे तो आप घर पे अपने खर्चे के लिए 10,000 रुपे ले जा पाएंगे 140 पुरा करने के बाद तो इस तरह से यह चाहिए डायरी में मैंटेन करो चाहिए आप एक्सेट में मैंटेन करो यह जो मैं एक्सेट में दीजिये और डायरी में आप अपना इसाब कताब देखिए कि आज मैंने इस बेटे को 15,000 पे दिये इतना ब्रोकेज लगा 6 परसेंट रखके इतना आ गया इतना डूडेंट में खुद रख लिया तो डायरी में इसाब कताब भी आप रख सकते हैं तो आप डायरी में इसा पांस साथ दस दिन तक वो शेर सीट के अंदर बना भी रहता है और दूसरा आप सीट का मुझसे अक्सेस मत मांगिए मुझे बेरे पास परती दिन इस तरह के बहुत से इमेल आते हैं गूगल सीट की तरफ से कि फला आदमी आपसे एक्सेस मांग रहा है एक्सेस नहीं अब प्रियुक्त नहीं करके सब्सक्ति क्या है क्योंकि मैं थोड़ा लाची आदमी था उसके अंदर इस मैं पंदरा जार ने लगा के 40 प्रसेंट पैसा बी लगा देता एक शेयर के अंदर तो मुझे margin को अच्छा नहीं समझता, margin बुरा को अभी आपको दिखाई भी दे जाएगा, जब आप मेरा SBA सिकोर्टीज एकाउंट देखें तो आपको समझ में आ जाएगा कि margin लेना कभी-कभी बुरा भी साबित होता है, मेंसा अच्छा साबित नहीं होता, तो SBA सिकोर्टीज के मेरे खाते का पिछले डेड़ साल का record देखिए, कि कैसे मैंने इसमें 1,19,375 रुपर इस वीदी से कमाए हैं, कैसे मैं step by step इसके अंदर आगे बढ़ रहा हूँ, तो यह इसका practical बाग है, आपको पता चले कि यह ऐसा theoretical हवा में बात नहीं किये, मैंने हवा में बकवास नहीं किये, मैंने पहली वीदी को तेड़ साल यूज किया, उसके बाद आपको बताए, तो देखिए मेरा SBA Securities का अकाउंट है, जिसमें पिछले डेड़ साल से लगब मुझे प्रोफिट बचा, ब्रोक के सब्सक्राइब काटिकों कितना बचा, जिसे अडानी एनर्जी सॉल्यूशन लिम्टेट के अंदर मैंने 22 से रखी दे, 17,000 बिया सिर्वे वैल्यू, यानि आप समझे रहे हैं, 15,000 से सुरू को भी वैल्यू दिरे दिरे फार्मले से इस के अंदर टोटल आप मेरा प्रोफिट बॉटी कि का, 50,622 ठीचेतर पैसे का इस है, प्रोटल बॉटि देख सकते हैं, अम आप कहेंगे, 108 रुपैप आप ने लोस भी बूट किया, हमें तो कहते हैं, इस टोप लोस मत लगाओ तो भाई, मैंने कोई इस टोप लोस नहीं इसमें मार्जिन में क्या होता है 40 दिन तक कोई ब्याज नहीं देना पड़ता अब वो 40 दिन के बाद ब्याद लगना चालू हो गया मेरा खुद का पैसा था मैंने 108 रुपया गाटा बुक कर लिया कोई बात नहीं गाटा माइनस करके भी इसके अंदर आप देख सकते हो 85,622 रुपया पैसे का नेट प्रोफिट मुझे दो अजार 23,24 में बचा और मैंने जैसा कि आपको बताया कि इसमें लगबग डेड़ साल हुआ है तो पिछले साल के 5-6 मीने में मैंने क्या खुमाया था दो अजार 22,24 में वो भी आप जो इसके अंदर देख लीजिए भी चार्जिस कितना आता है वो भी आपके सामने आज 50 का लोस बुक किया यहां भी पैसे जूरत पड़ी थी क्या यहां पैसे जूरत नहीं पड़ी थी वो ही बात है लालच पे आके इमार्जिन में पहुश ली थी और SBA का सिस्टम या इमार्जिन का डगमगा गया था और सिस्टम डगमगाने से यह कह रहे थे कि आपको लोस है आप इसकी डिलिवरी नहीं ले सकते मैंने कस्टमर केर वगरा पे काफी प्रयास किया ऐसे बहुत से मेरे फॉलोवर्स के साथ भी यह समझे आई थी उस समय कि इन्हों ने जबरन हमें लोस बुक करवा दिया था तो यह सब उस जबर जस्ती बुक कराएंगे लोस का पर न इस पैसे 22 देश का प्रोफिट है इस प्रकार से टोटल एक लाग उनिस जार तीन सो पिछेतर रुपया प्रोफिट फिसले डेट साल में मैंने इस विद्धी से इस प्रोफिट होता है अब मैं इस पूरे सिस्टम को कैश में लेके आ रहा हूं ताकि जबरन लोस बुक बगे रहा कि इस्तिती नहीं आए तो अब वीडियो के आखरी बाग में बारी आती है एफेक यूज की कि आपके मन में फिर्क्वेंटली आस्ट क्योक्शन है आपके मन में जो स्वाल उमड गुमड रहे हैं उनका क्या जवाब है तो पहला परसंद क्या है कि इस बात की क्या गारंटी है कि 6% प्रोफिट आर की डिस्कलेमर दिखाऊंगा कि इसमें जो है कोई गारंटी नहीं है कुछ नहीं है तो मैं खुद भी देखो इस तरह की चीजों से दूसता हूं गारंटी कोई नहीं है यदि आपने अच्छे सेर लिये हैं और आपको सेर विश्वास है तो 20% गिरने तक तो आपको कुछ भ आने में जो खर्च करता था वैसे ही आपको हर मेने की एक बटा पंद्रा बागी करने तक दिरे-दिरे 20% किरने के बाद वो सेर रेरेज होने लगे और आपका बागया अच्छा रहा और वो यदि डीलिस्ट नहीं हुआ देखो यह तो आकि बिजनस है डीलिस्ट भी हो सकता कोई सेर बीच में 30,000 के स्टैप पे दिमालो कोई सेर डीलिस्ट भी हो गया तो क्या हुआ बेटे को डाकू ने लूट लिया वह बेटा कंबल मिल गया उसको मार के ठोक के कंबल भी लेगे सब कुछ लेगे कूट पीट के घर पे बे दिया तो उसको दुवारा 15,000 दे दे द डिडेंट भी तो उसने एक क्रोड पे खुद भी तो कमाया है सुपडू ने उसमें से कोई सेर डीलिस्ट हो गया तो उसको दे देंगे इसलिए आपको क्या है कि आपको देखो जिसको टमाटर बेचना नहीं आता उसको सेर बेचने भी नहीं आते यह बैने मेरे किताब में लिखा था मुझे किताब का नाम तो नहीं यादा रहा कौन सी किताब में लिखा था चाहिए फोर्टीवन टेडिंग टिप्स नामक किताब थी फोर्टीवन टेडिंग टिप्स किताब में लिखा था जिसको टमाटर बेचने नहीं आते उसको सेर बेचने मिन आते तो आप जो एक सो सबसे पहले मेरे जो भी खास follower है वो तीन किताब उश्य पढ़े पहली किताब पढ़ना दुनिया का मानतम सेर्समें पढ़ना ये बहुत अची किताब है जब मैंने पहली बारे किताब पढ़ी तो किताब में एक सीन ऐसा आया जिसको पढ़कर के मुझे रोना आ गय उस किताब में एक सीन को पढ़ करके मैं रोने लगा और जब बाद में मैंने वो किताब मेरी बेटी को दी तो मेरी बेटी को पुछा कि आप जब किताब को पढ़ो ये बता रहा कि कौन से सीन में मुझे रोना आ गया था तो मेरी बेटी बड़ी ओश्यार थी उसने एक्ज बेजने की कला अपसे लेकर के शेर बेजने तक की कला उसके अंदर आप सीख जाओगे तो उसका लिंक में इस वीडियो की डेस्किशन में प्रोवाइड करा दूँगा आप भी किताब पढ़ना किताब पढ़ गया आप भी कमेंट में मुझे बताना कि कौन से सीन को देख करके मुझे रोना आ गया होगा इस किताब के अंदर तो पहली किताब मैं तीन किताब में पता रहा था पहली किताब दुनिया का मानतम सेफ्स में आपको उश्य पढ़नी चीए उसका लिंक मैं वीडियो की डेस्किस में दे दूँगा दूसरा मैंने अनेक बार आपको कहा है बेबी लोन का सबसे अमीर आदमी ये किताब आपको उश्य पढ़नी चीए उसका लिंक में मैं आपको वीडियो की डेस्किस में दे दूँगा तीसरी मेरी खुद की किताब है 41 trading tips 41 trading tips जो है वो भी आपपड़ो ता कि शेर्बजार में trading करने कि आपको कला की detail में जानकरी मिले तो पहला एफेक्व आपको हो गया कि क्या guarantee है कि profit मिले या नहीं मिले दूसरा प्रसन आता है कि कितना time लगेगा 10 crore कमाने में हमें कितने साल लगेंगे जिन्दगी तो नहीं बीच जाएगी चोग हमें तो आज ही क्रोड पती होना है हमें तो 10 क्रोड आज ही चाहिए तो भाई करते रो इंट्रा डे करते रो future option गवाते रो पैसा खेलते रो किर्केट के game इसमें देखो time का आपको क्या करना है जब आपको नियमीत रूप से आप अपने आपको डिविडेंट चुका रहे हो आपको मुप लिखाने के लोग इतना time कोई कहेगा कि मेश सर आपको एक लाग नीज जार कमाने में डेड़ साल लगा डेड़ कोड में चूंकी इतने लगेंगे तब तक आप मरी जाओगे तो इसा नहीं है यह भी पिरामीड कार में होता है नीचे नीचे प्रोफिट कम होता है आप 15,000 पर जाते उतना पैसा कमाना और जारा असान होता है एक परसन इसमें यह भी आ सकता है वीच में मैंने परसन में लिखा नहीं 2.5 परसन यह भी मैं डाल देता हूं कि मैं 2 लाग से शुरू नहीं करता मैं 20 लाग से करूं तो इस अनपात में गुणा कर लेना गाड़ी आपकी कहा तक आगी 20 लाग से शीट में आप चालू हो जा परसन आता है श्टोप लोस का इस टोप लोस में आपको बताए है कि मैं इस बीदी में लगाना बताऊंगा मैं आपको बताऊंगा कि 20 परसेंट से जज़ादा आपका शेर की तो एक बटा पंदरा बाग किया पैसा इपी कर दीजिए चौता परसन आता है कि दस पूरे हो ग जादा गिर गे मालों को मार्केट बीर पेस में आ जाए गिर जाए तो उनमें ऐसा इपी कीजिए और आपके आपको इस वीदी पे विश्वास है आपको विश्वास आपको लग रहा है कि दस पूरे हो गये लेकिन 11-12 शेर वीशीट में आ गया वह भी अच्छा दिखाई कि दे रहा है और आपके पास पढ़ा यह मत इस एक्सक्रापंड लगा देना उसको मिले जो पूरा का पूरा डिले मेरी तब से गिफ्ट समझें रखना तो इसलिए एक बीदी है इसमें अगला प्रसम आएगा कि आपकी जो सीट है इसमें सलीट से सभाफ इसमें 15,000 का है इ सब्सक्राइब करते हैं तो यह 9.1 तो पुर्णांग में खरीद दो इसको 10 से खरीद दो क्या फ्रक पड़ता है सुरू सुरू में तो 15,000 की जगे हैं थोड़े से 16,000 430 के भी खरीद दो क्या फ्रक पुर्णांग में खरीद दो गुणा बाग में 15,000 के लेंगे बाकी का जो प्रोफिट है वो हमारा एक्स्ट्रा प्रोफिट रखेंगे अब एक बहुत बड़ा बैतर पुर्ण परसन यक्ष परसन कि आपने कोशिक सर बहुत सी विद्यां बताई इनमें सबसे बढ़िया कौन सी है मुझे तो यह बढ़िया लगी अभी तक मैं एटीप की दुकान कर रहा था कल से मैं इसको छोड़ दूं क्या एटीप की दुका आगे है अब में एक रस्ते प्रस्ते पर अगे अगए अब मैं कर रहा हो दूसे बापस बैगाधिन नहीं पहुँच पाऊंगा तो मैं तो यह करते रही है इसमें परसे आपके पास जब भीकभी दोलाख रुपे हो तो इसमे अलग से ऐलोट कर देना तो यह इस परसन का ज पूछता हूँ कि साब कौन सी मिठाईत आ जाए मेर् सभी मिठाईत आ जाए मेरे सबी बढ़िया है मम्मी बहुत से बोजन बढाती है जिस बच्को जो बजन रुटी करो वह उसी बोजन को खाता है तो आपको जो भी परसंद आये उस भी शांदार ऊसी आजाएगी यह पर मैं आपको दोलाक रुपए दे रहता हूँ आप अपनी फीस काट लेना इसमें से और दस कोड़ बन जाए तो मुझे दे देना तो भाई इस तरह की मुर्खताओं का तो कोई जवाब मेर पास है नहीं तो आपको आज का वीडियो कैसा लगा आप कमेंट करें उश्य होगित कराईएगा आप सब का बहुत बहुत दिन्यवाद नमस्कार अब सोजाओ राद बहुत हो गई आपको इससे नुकसान भी उठाना पड़ सकता है अकर इस वीडियो में दिखाईगी जानकारी को सिर्फ एजुकेशनल परपेस के लिए समझा जावे तो आपको इसमें बताईगी जानकारी को प्लोक स्वेव विएक से करें मैं इस वीडियो का नबाता किसी भी नुक्तान के लिए उतरदाई नहीं रहूँगा दन्मेबात